Hello students, welcome to Tiwari Academy. अब हम देखते हैं question number 6. इसमें differentiate करना है इस वाले expression को e की पावर x plus e की पावर x square ऐसे करके e की पावर x की पावर 5 तक. तो y है आपका e की पावर x plus e की पावर x square plus e की पावर x cube plus e की पावर x की पावर 4 आएगा plus e की पावर x की पावर 5. यह है तो इसको differentiate करना है dy by dx तो इसका differentiation यह तो आपका e की पावर x ही आ जाएगा plus इसको differentiate करना है तो chain rule लगाना पड़ेगा e की पावर इसको t मानने थोड़े देर के लिए x square को तो पहले e की पावर t का differentiation e की पावर t मतलब e की पावर x square into differentiation of t मतलब x square का differentiation वो जाएगा 2x plus e की बिलकुल इसकी तरह differentiate करेंगे इसको थोड़ी दैसे T माना तो e की पावर T ही आ जाएगा differentiation e की पावर X3 into t का differentiation मतलब X3 का differentiation य dependence हैगा 3X square plus e की पावर X की पावर 4 फिर से वही e की पावर T आ जाएगा e की पावर X का पावर 4 into x की पावर 4 का differentiation 4X3 प्लस ये वाले के लिए E की पावर T मतलब X की पावर 5 इंटू X की पावर 5 कोड इफरेंसेशन 5 X की पावर 4 तो dy by dx क्या जाएगा E की पावर X प्लस 2X इंटू E की पावर X स्कूर प्लस 3X स्कूर इंटू E की पावर X क्यूब प्लस 4X क्यूब इंटू E की पावर X की पावर 4 प्लस 5X की पावर 4 इंटू E की पावर X की पावर 5 अब क्वेशन नमबर 7 देखते हैं डिफरेंसेट करना है Y की वैल्यू क्या दिविए E की पावर अंडर रूट X इसका रूट मतलब इसकी पावर 1 बाई 2 तो इसको डिफरेंसेसेट करते है तो ये पावर 1 बाई 2 के अंदर X तो नहीं है तो इसमें Chain Rule लगाना पड़ेगा इसको पहले T मान लेते है तो X की पावर Half का डिफन्सेशन क्या आता है 1 बाई 2 X की पावर 1 बाई 2 पावर में 1 by 2 minus 1 आएगा तो minus half आजेगी power और x की power 1 by 2 नीचे आजाएगा तो dy by dx की आजाएगा सबसे पहला step 1 upon 2 और ये क्या है t की power half आएगा मतलब e की power root x की power half ये आजाएगा into अब chain rule से इसको differentiate करना पड़ेगा अब e की power root x में फिट से ये तो x नहीं है x से होगी function नहीं अलग तो इसमें फिट chain rule लगेगा इसको थोड़े दे के लिए t मान लेंगे तो e की power t का differentiation आएगा e की power t तो e की power root x आगया into t को differentiate करें मतलब root x को differentiate करें अब root x का differentiation क्या होता है यह होता है हमने लिख लिख लिया तो 1 upon 2 under root x x की power 1 by 2 या root x कुछ भी लिख लिख लिजे तो यह बन जाएगा क्या e की power root x upon 2 और 2 4 यह है root x यह है root of e की power root x अब numerator में e की power root x की power 1 है denominator में e की power root x की power half है तो इससे इसको divide करके क्या आजाएगा उपर power half आजाएगी मतलब उपर root बच जाएगा e की power root x upon 4 under root x यह आपका 7th का answer आजाएगा इसके बाद question number 8 देखते हैं log of log x y है log of log x अब यह log के अंदर directly x तो है नहीं तो आपको फिर से chain rule लगाना पड़ेगा इसको थोड़ेते के लिए t मान जिए और इसको differentiate कर दीजे log t log t का differentiation होता है 1 by t तो 1 by t क्या है यहाँ पर यह है t log x तो यहाँ पर log x आगया फिर chain rule से differentiate करना पड़ेगा कि इसको t को मतलब जो log x है अब 1 upon log x आया अब log x का differentiation क्या होता है 1 upon x तो into 1 upon x आजाएगा तो यह answer आगया आपका 1 upon x log x लुइग लुग reach लुष, लुष, भब liksom लुष, लुष